Sachindra Nath Sanyal के बारे में। Sachindra Nath Sanyal काफी important personality, paper 1 point of view में ये टॉपिक आपसे पूछा जा सकता है, पेपर 1। तो इनकी 80th death anniversary अभी रिसेंटली 7 फरवरी को ऑब्जर्व की गई। इनका जन्म 1893 को हुआ था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में इनकी क्या भूमिका थी, इंडिया के स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस में इनका क्या रोल था, इसके बारे में हम लोग बात करें तो सान्याल ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ सशस्त्र प्रतिरोध यानी कि आर्म्ड रेजिस्टेंस करने के उद्देश्य से हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना करी। तो क्वेश्चन बनेगा एचआरए की स्थापना किसने करी, एचआरए के फाउंडर कौन थे, तो सान्याल आपको ध्यान में रखना है। इन्होंने वर्ष 1913 में 1913 में पटना में अनुशीलन समिति की एक शाखा की स्थापना की। 1912 में दिल्ली षड्यंत्र मामले में सान्याल ने रास बिहारी बोस के साथ मिलकर तत्कालीन वाइसरॉय लॉर्ड हार्डिंग पर हमला किया। इन्होंने गदर षड्यंत्र योजनाओं में व्यापक रूप से हिस्सा लिया। ये गदर कॉन्स्पिरेंसी में इन्वॉल्व थे और फरवरी 1950 में इसका पर्दाफाश होने के बाद, मतलब गदर कॉन्स्पिरेसी का पर्दाफाश होने के बाद ये अंडरग्राउंड हो गए और Sachindra Nath Sanyal रास बिहारी बोस के करीबी सहयोगी भी थे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जापान चले जाने के बाद Sachindra Nath Sanyal को भारत के क्रांतिकारी आंदोलन का सबसे वरिष्ठ नेता माना जाता था। जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस जापान चले गए तो इनको, सान्याल को कहा जाता था कि ये मोस्ट सीनियर लीडर है इंडिया के रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट के। वह चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों के गुरु थे। सान्याल और महात्मा गांधी 1920 और 1924 के बीच, 1920 और 1924 के बीच यंग इंडिया में प्रकाशित एक प्रसिद्ध बहस में शामिल हुए थे। एक काफी फेमस डिबेट थी जो पब्लिश हुई थी यंग इंडिया में, तो उसमें अक्सर जिक्र होता था महात्मा गांधी जी वर्सेस सान्याल का। सान्याल ने गांधी जी के, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है ध्यान रखना, सान्याल ने गांधी जी की जो क्रमिकवादी दृष्टिकोण जो थी, ग्रेजुअलिस्ट अप्रोच जो थी, इसके खिलाफ अपने तर्क प्रस्तुत किए थे, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। और सान्याल को काकोरी षड्यंत्र में शामिल होने के आरोप में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, इसमें सेलुलर जेल में इन्हें कैद किया गया था और यहां उन्हें बंदी जीवन नाम की अपनी पुस्तक इन्होंने लिखी थी। बंदी जीवन, अ लाइफ ऑफ कैप्टिविटी 1922 की इनकी ये किताब थी। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है, बंदी जीवन या फिर अ लाइफ ऑफ कैप्टिविटी ये किसकी किताब है? तो सान्याल आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब मैं कुछ आपको टास्क दे रहा हूं, लिखो, कुछ चीजें आपको पढ़नी है। काकोरी षड्यंत्र, काकोरी षड्यंत्र के बारे में अभी आपको पढ़ना है, आज या कल में काकोरी षड्यंत्र के बारे में आप पढ़िए। गांधी जी की ग्रेजुअलिस्ट अप्रोच क्या होती है, ये सेकंड टास्क है आपका, ये आपको कवर करना है। गदर कॉन्स्पिरेसी क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा आपको पढ़ना है। 1912 का दिल्ली षड्यंत्र क्या है, तो इसके बारे में आपको पढ़ना है। और एचआरए के बारे में तो मेरे ख्याल से आपने पढ़ा होगा, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के बारे में, एचआरए के बारे में अगर नहीं पढ़ा है तो एक बार इसको कवर कर लेना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैं चाहता हूं कि आप इसको एक बार पढ़ें। विकीपीडिया में आसानी से अवेलेबल है, तो उसकी आप एक बार समरी पढ़ के रखिएगा और जैसे ही आप पढ़ लें तो मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बता दीजिएगा कि आपने ये कवर कर लिया है। ठीक है, तो ये तो फैक्ट थे इनसे रिलेटेड। I don't think इस पे कोई डाउट होगा क्योंकि पूरी फैक्चुअल चीजें हैं ये जो कि प्रीलिम्स में पूछी जा सकती है और इवन मेंस में भी इनसे रिलेटेड कुछ चीजें आ जाए लिखने के लिए तो आप ये सब पॉइंट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, राइट।